दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mains Education में, जिसमें आपको मैं बताऊंगा B.A. final year exam 2021 Economics paper first के आंसर। तो दोस्तों ये रेगुलर और प्राइवेट दोनों स्टूडेंट्स के लिए हैं और इसके जो क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं। अब मैं आपको आंसर बता रहा हूं। तो पेपर फर्स्ट इकोनॉमिक्स के आंसर मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन एक बार आप मैच कर लेना अच्छे से। पहला क्वेश्चन है आर्थिक विकास से आप क्या समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन रहेगा रोस्टो के आर्थिक विकास की अवस्थाएं बताइए। और उसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा आपका निर्धनता के दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं। चौथा क्वेश्चन है श्रम गहन तकनीक क्या है। और पांचवा क्वेश्चन है पर्यावरण का अध्ययन क्यों आवश्यक है, स्पष्ट कीजिए। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका इस प्रकार है, आर्थिक विकास से आप क्या समझते हैं। तो इस प्रकार आप हेडिंग डाल देंगे आर्थिक विकास, ठीक है। और ये जो मैंने दे रखा है आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं इसको जूम कर दूंगा, ठीक है। तो अच्छे से आप पहला क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ से लेकर ये नव औद्योगिक देश से लेकर के तो दीर्घकालीन वृद्धि होती है, एक स्क्रीनशॉट आप यहाँ तक ले लें, ठीक है। इसके बाद में आपको और भी मैं बताऊंगा। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा, पहले क्वेश्चन का आंसर। और इसी पहले क्वेश्चन का आंसर में एक स्क्रीनशॉट आप यहाँ से ले लें, ठीक है, ये वाला विकास का अर्थ एवं माप। तो यहाँ से लेकर के तो आप यहाँ तक लिखेंगे इसको। तो ये पूरा आपको कंप्लीट करना है अच्छे से, एक भी मतलब पॉइंट आपको छोड़ना नहीं है। तो ये दो स्क्रीनशॉट ले लें, आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, आर्थिक विकास से आप क्या समझते हैं ये वाला क्वेश्चन। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे रोस्टो के आर्थिक विकास की अवस्थाएं बताइए, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। ये यहाँ से आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर कंप्लीट हो रहा है। प्रोफेसर डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक the problem of economics growth में आर्थिक विकास की पांच अवस्थाओं का उल्लेख किया है जो निम्न प्रकार है। पहली अवस्था है परंपरावादी अवस्था। तो जो परंपरावादी अवस्था है, आर्थिक विकास की पहली अवस्था परंपरागत समाज की अवस्था होती है, ठीक है। प्रोफेसर रोस्टोव के अनुसार परंपरागत समाज का मतलब एक ऐसे समाज से जिसकी रूपरेखा सीमित उत्पादन कार्यों के अंतर्गत न्यूटन के पूर्व विज्ञान के प्राविधि और भौतिक विश्व की स्थिति के आधार पर विकसित हुआ हो, ठीक है। तो आप इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लें। एक बात मैं आपको बता दूं, मतलब सबसे पहले तो आप यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में ये परंपरावादी अवस्था और ये जो सारी लाइन है ये भी आपको लिखना है। अब आपको नेक्स्ट स्क्रीनशॉट लेना है। ये सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, रोस्टो के आर्थिक विकास की अवस्थाएं बताइए वो वाला। तो ये जो है पहली अवस्था, पहली अवस्था आप इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लें, यहाँ तक कंप्लीट कर लें। इसके बाद में रोस्टो के आर्थिक विकास की नेक्स्ट अवस्था आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। ये नेक्स्ट अवस्था आपके सामने आ चुकी है, आत्मस्फूर्ति से पूर्व अवस्था। ये आप इसका भी एक अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लें। आपको कहाँ तक लिखना है ये भी आपको मैं बता देता हूँ, उठा सके यहाँ तक आपको लिखना है, ठीक है, ये यहाँ तक।
यहाँ तक आपको लिखना है अच्छे से, शुरू से लेकर के यहाँ तक, ये दूसरी अवस्था हो जाएगी। इसके बाद में जो तीसरी अवस्था है वो आपको कहाँ से लिखना है, ये यहाँ से लिखना है। तीसरी अवस्था आत्मस्फूर्ति की अवस्था, देखिए यहाँ से लिखना है, जो आप यहाँ तक लिखेंगे यहाँ तक, ठीक है। आर्थिक विकास की तीसरी अवस्था आत्मस्फूर्ति की अवस्था, इस अवस्था में समाज ऐसी स्थिति में पहुंच जाता है जबकि विकास एक सामान्य नियमित शर्त बन जाती है। तो इस प्रकार से आप कहाँ से यहाँ तक पूरा, मतलब शुरू से लेकर के तो यहाँ तक लिखेंगे, ये तीसरी अवस्था हो जाएगी क्वेश्चन नंबर सेकंड की। इसके बाद में चौथी अवस्था आपको लिखना है, क्योंकि पांच अवस्था बताई है, ठीक है। तो ये चौथी अवस्था है परिपक्वता की अवस्था। चौथी अवस्था कौन सी है, तो ये है चौथी अवस्था आपके सामने परिपक्वता की अवस्था। तो इसको आप यहाँ तक लिखेंगे। देखिए परिपक्वता की अवस्था आर्थिक विकास की चौथी अवस्था परिपक्वता की अवस्था है। विकास की तीसरी अवस्था को प्राप्त करने के पश्चात देश की अर्थव्यवस्था में एक विचित्र प्रकार का हलचल होने लगता है और तकनीकी वैज्ञानिक साधनों का उपयोग इस सीमा तक होने लगता है कि देश में किसी वस्तु का उत्पादन आवश्यक मात्रा में करना संभव हो जाता है। यहाँ तक आप लिखेंगे इसको, ठीक है, यहाँ तक आप लिखेंगे संभव हो जाता है। ये चौथी अवस्था हो जाएगी। और पांचवी अवस्था, ये जो पांचवी अवस्था है मैं आपको बता रहा हूँ, ये है आपकी पांचवी अवस्था। इसको मैं जूम कर देता हूँ और ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी कंप्लीट हो गया। अधिक अधिक उपभोग की अवस्था, तो ये शुरू से लेकर के तो आपको यहाँ तक लिखना है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर दो कंप्लीट हो गया। रोस्टो के आर्थिक विकास की अवस्थाएं बताइए। तो रोस्टो के आर्थिक विकास की पांच अवस्था हैं, जो मैंने आपको पांचों अवस्था एक एक करके पॉइंट बता दिया। पांचों आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं बताऊंगा आपको निर्धनता के दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं। Question number third, question number third क्या है, निर्धनता के दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं, ये वाला क्वेश्चन। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। दोस्तों ये आपका तीसरा क्वेश्चन आ चुका है, निर्धनता के दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं। ठीक है, गरीबी के दुष्चक्र या निर्धनता के दुष्चक्र एक ही बात है। तो इसको आप इस प्रकार से लिखेंगे, अर्थ विकास के प्राथमिक कारक एक दूसरे के साथ इस प्रकार अंतर संबंधित है कि इनसे एक विषम दुष्चक्र का जन्म होता है। कम विकसित देश इस विषम दुष्चक्र से घिरे हुए हैं। देखिए इसके बाद आपको यहाँ से लिखना है, रागनर नर्वसे के अनुसार ये दुष्चक्र अनेक शक्तियों का ऐसा चक्रीय समूह है जो एक दूसरे को प्रभावित करता है। एक गरीब देश में आय कम होती है अतः बचत भी कम हो पाती है। न्यून बचत के कारण न्यून विनियोग होता है। न्यून विनियोग से आशय है न्यून उत्पादकता, अतः न्यून उत्पादकता पुनः कम आय को उत्पन्न करती है। ठीक है, तो ये आपका जो क्वेश्चन नंबर थ्री है निर्धनता का दुष्चक्र, ये भी कंप्लीट हो जाता है। तो इसमें भी अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो एक स्क्रीनशॉट यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक ले सकते हैं।
और एक स्क्रीनशॉट आप यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक ले सकते हैं, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा क्वेश्चन। ये यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक ये कंप्लीट आपका क्वेश्चन नंबर तीन भी कंप्लीट हो जाएगा। निर्धनता के दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं, बस इतना ही पूछा है तो इतना ही आपको लिखना है। अब मैं आपको बता रहा हूँ question number four. Question number four है श्रम गहन तकनीक क्या है। ये आपकी श्रम गहन तकनीक आ चुकी है, देख सकते हैं श्रम गहन तकनीक। तो आप इस प्रकार से लिखेंगे, देख सकते हैं श्रम गहन तकनीक लेबर इंटेंसिव टेक्निक्स। सरल शब्दों में श्रम गहन तकनीक वह है जो तुलनात्मक रूप से श्रम की बड़ी मात्रा का और पूंजी की छोटी खुराक का उपयोग करती है। इसके बाद आपको लिखना है, हाँ, रेड्डावे परिभाषित करते हैं कि श्रम गहन तकनीकें वह है जहां श्रम की भारी मात्रा में पूंजी की छोटी मात्रा को मिश्रित किया जाता है। इसके बाद में आप लिखेंगे इसमें अन्य शब्दों में, देखिए अन्य शब्दों में श्रम गहन तकनीक श्रम आगत पर अधिक निर्भर करती है और पूंजी आगत पर कम। मिंट के अनुसार उत्पादन की श्रम गहन विधियां वह है जिन्हें पूंजी की एक प्रदत्त इकाई के साथ श्रम की भारी मात्रा की आवश्यकता होती है। और इसके बाद आपको लिखना है उत्पादन की इस विधि के साथ पूंजी की उसी मात्रा के साथ श्रम की बड़ी मात्रा से उत्पादन बढ़ाना संभव है। तो इसके बाद आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है, ये तकनीक पूंजी निर्माण और निपुणता के उद्देश्यों को पूरा करती है। ये लघु सिंचाई, बेहतर बीजों, खाद, औजारों एवं छोटी अवधि की फसलों के आरंभन द्वारा कृषि उत्पादन को बढ़ाती है। तथापि श्रम गहन तकनीक का उत्पादन पर प्रभाव देखा जा सकता है। ठीक है, तो ये चित्र बनाए सकते हैं आप, तो ये चित्र भी आप बना सकते हैं। ये जो ये चित्र दे रखा है इस चित्र को भी बना सकते हैं, तो बना देना। ठीक है, और अब आपका क्वेश्चन नंबर आता है, लास्ट वाला क्वेश्चन नंबर आता है, पर्यावरण का अध्ययन क्यों आवश्यक है। पर्यावरण का अध्ययन क्यों आवश्यक है, ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो चुका है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप यहाँ से लिखेंगे, पर्यावरण शिक्षण के महत्व निम्नलिखित हैं। देखिए, पर्यावरण शिक्षण के अंतर्गत हम लोग पर्यावरण की समस्याओं एवं उनके निदान तथा पर्यावरण का संरक्षण करना सीखते हैं। एक लाइन तो ये लिखनी है। इसके बाद में आपको यहाँ से लिखना है, देखिए पर्यावरण अध्ययन के द्वारा हम पर्यावरण को संतुलित रख सकते हैं। पर्यावरण शिक्षा में मनुष्य की चेतना को बढ़ाती है। पर्यावरण अध्ययन हमें पर्यावरण और मनुष्य की क्रियाओं के बीच के संबंध को दर्शाता है। और इसके बाद में आपको लिखना है यहाँ से, पर्यावरण अध्ययन से हमें ये ज्ञात होता है कि पर्यावरण के घटक हमारे लिए क्यों आवश्यक हैं। और इसके बाद में आपको यहाँ से कंप्लीट करना है, पर्यावरण अध्ययन से हमें प्रदूषण तथा उससे होने वाले दुष्प्रभावों के बारे में जानकारी मिलती है। इसके बाद में आप ये लाइन लिखेंगे, पर्यावरण अध्ययन के फलस्वरूप हम लोग पर्यावरण का संरक्षण कर सकते हैं। इसके बाद में ये लास्ट वाली लाइन आप इसमें लिखेंगे, पर्यावरण में उपस्थित चीज़ जो हमारे लिए काफ़ी आवश्यक होते हैं उसका उपयोग कैसे करें तथा कम से कम दुरुपयोग हो, ये हमें पर्यावरण अध्ययन के द्वारा सीखने को मिलता है। तो ये आपका कंप्लीट हो चुका है, सारे क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए। ठीक है, BA final year economics paper number first, पांच क्वेश्चन थे तो पांचों क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगले विषय के जो पेपर है वो भी आपको बहुत जल्द अपलोड मिल जाएंगे हमारे इसी चैनल पर। धन्यवाद।